हमस्कार दोस्तों आप सभी का सागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि कैचप खाना आपके बच्चों की स्वास्ते के लिए कितना नुकसान दायक हो सकता है लेकिन इस जानकारी को देखने से पहले आप प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लें जिससे आप हमारी हर नई वीडियो से अपटेट होते रहें दोस्तों हम सभी के मन में ये सवाल रहता है कि कैचप सिहत के लिए फाइदे मंद होती है या फिर हानी कारक टोस्ट, बर्गर, सलाद, ब्रेड और फ्राइस का स्वाद कैचप के बिना अधूरा लगता है कैचप के साथ इन फूर्ज को खाने का मज़ा ही कुछ और होता है बहुत से लोगों को लगता है कि कैचप फाइदे मंद होती है कैचप में सबसे ज़्यादा टमाटर का इस्तमाल होता है इसलिए हम सभी को लगता है कि टमाटर पूरी तरह से सिहत के लिए फाइदे मंद होते है लेकिन अपने बच्चों को बहुत अधिक मातरा में कैचप खाने ना दे कैचप का ज़्यादा या लंबे समय तक इस्तमाल करने से इसका सहत पर बुरा परभाव पड़ता है तो चलिए दोश्तों जानते हैं कि सहत पर कैचप का किस तरह नुकसान होता है कैचप में 25% शूगर होता है कैचप का स्वाथ तो बहुत बढ़िया होता है लेकिन इसमें ज़्यादा चीनी की मातरा इसे आपके बच्चे के लिए नुकसान दायक मना देती है बच्चो को दूसरी चीजों से भी शूगर मिल जाती है इसलिए उन्हें कैचप कम ही खानी चाहिए कमर्शियल कैचप में बहुत जादा शुगर की मातरा होती है कैचप के स्वाद की वज़े से बच्चों को इसकी आदत हो जाती है आगे चल कर इस वज़े से सेहत को कई तरह के नुफसान हो सकते है कैचप में एक और कमे होती है और वो ये कि इसमें सोडियम की मातरा भी बहुत जादा होती है बच्चों को दूसरी चीजों से भी सोडियम मिल जाता है कैचप कमा मातरा में खाएंगे तो आपके लिए ही बहतर होगा कैचप खाने से ये खत्रा भी बढ़ जाता है अधिकतर कैचप में फ्रुक्टोज कौन सीरप की मातरा बहुत जादा होती है जो डाइबटीज और मोटा पेता कारण बनता है अपने बच्चे को ऐसी खतरनाक बिमारियों से बचाने के लिए उसे कैचप का सेवन कम ही करने दे अगर आपका बच्चा सुबह के समय नास्ते में टोस्ट के साथ भी कैचप खाता है तो उसे दूसरे कई रोग होने का खत्रा और भी जादा बढ़ जाता है ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कैचप नुकसान तायक ही होती है अपने बच्चे को कैचप का स्वाद अच्छी तरह से इंजोई करने दे बड़े होने पर उन्हें खुदी समझ आ जाएगा कि कैचप का सीवन करना उनके लिए कितना फायदे मन और नुकसान तायक है तो दोस्तों ये ती कुछ खास जानकारी कैचप से होने वाले नुकसानों के बारे में आपको आज की जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं हम आप तक ऐसी ही नई और बहतरीन जानकारिया पहुँचाते रहें इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक वे शियर करना ना भूले हम आपसे जल्दी मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ तक तक आप अपना ध्यान रखें खुश रहें स्वस्त रहें धन्यावाद